हेलो एवरिवन, वेलकम टू एजुकेटर सुमित लूथराज केमिस्ट्री क्लासेज और आज की क्लास बेहत खासम खास रहने वाली है क्योंकि आज की क्लास में हम एक बड़ी इंटरस्टिंग चीज जो है वो पढ़ने वाले हैं जिसमें हम बताएंगे कि आप किसी भी ऐलिम ईक नबर मालूम है तो आप उसकी पोजिशन जो है वो स्पैसिफिकली किस गृूप से है किस प्रिडिट से है किस ब्लॉप से है वह आप बता सकते हो तो इसको समझना बड़ा वी आसान है तो चलिए आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आप उसका block, उसका period, उसका group और उसकी position किस तरह से आप बता सकते हो एक periodic table के अंदर उस element की position क्या है तो देखिए किसी भी element की periodic table के अंदर position को बताने के लिए आपके पास तीन चीज़ी जो है वो होनी चाहिए खिके, first is उसका block कौन सा है, number 2 उसका period कौन सा है और number 3 उसका group कौन सा है अगर आप किसी element का block बता रहे हो, उसका period बता रहे हो, उसकी group के बारे बता सकते हो तो it means कि आपको उसकी position का पता है, कि उसकी position कौन सी है, ठीके? तो चलिए इसको समझते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे किसी एक element को ले लेते हैं चलिए मैं लेता हूँ सबसे पहले sodium sodium को लेते हैं sodium जिसका atomic number होता है 11 ठीक है तो sodium का atomic number 11 है तो इसकी electronic configuration लिखेंगे सबसे पहले electronic configuration है इसकी 1s2, 2s2, 2p6 and 3s 1 अब लेते हैं एक और element जैसे की मैंने ले लिया scandium ठीक है scandium तो scandium का atomic number है 21 ओके 1s2, 2s2, 2p6, 3s 2, 3p6, 4s2, 3d, 1 यह आ गई scandium की electronic configuration इसी तरह से अब हम लेते हैं और element कोई भी ले लिजिए phosphorus ले लेते हैं जिसका atomic number है 15 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3 तो यह मैंने यहां पर तीन elements लिखे हैं for the example और better understanding आप कोई और element भी ले सकते हैं और उनके उपर भी यही principles आप apply कर सकते हैं जो मैं यहां पर apply करने वाला हूँ तो जैसे कि मैंने sodium लिया तो sodium का न मेरे को atomic number बस पता हो ना जैसे कि क्या उसका atomic number है जैसे कि इसका atomic number है 11 तो मैंने 11 के हिसाब से इसकी electronic configuration लिख दी है तो बेटा सबसे last में आपने देखना है कि जो last का shell है last का shell जो है यह वाला जिसे हम valence shell कहते हैं तो valence shell का जो valence electron है वो कौन से sub shell में जा रहा है तो इसमें आपको साफ साफ पता चल रहा है कि antim shell वो है third third shell is the last shell और इसके अंदर जो sub shell है वो है S तो इसका block जो है वो S हो जाएगा S block ठीक है तो sodium is a member of S block clear दूसरी बात अब हम बताएंगे कि उसका period कों सा है sodium का sodium का period कैसे बताएंगे देखिए बेटा sodium के अंदर जो सबसे highest number है मतलब last shell कों सा है last shell है उसका थर्ड तो उसका period भी होगा vi तो ये third period का member होगा हमारा sodium और sodium के third period के member के बाद अब हम बताएंगे कि इसका group कौन सा है, तो बेटा अगर आपका जो group है, वो आपको समझ आ जाए कि group कौन सा है, तो फिर आप उसकी proper position बता सकते हो, तो group के लिए आपको depend करना पड़ेगा block के उपर, कि उसका block कौन सा है, जब आपको block का पता चल जाएगा, तब आपको group का भी पता चल जाएगा, तो यहाँ पर इसका block है S, ठीक है, तो S block के लिए rule क्या है, कि अगर आप for S block, S block, अगर आपका member S block में है, तो group number is equal to number of valence electrons, number of valence electrons, जितने उसके अंदर valence electrons होंगे, उतना ही number उसके group का होगा, जैसे कि sodium के case में एक ही valence electron है, 3s1, तो इसलिए इसका group भी कौन सा होगा, 1, ठीक है, तो यह S block का rule है, कि S block के case में, जितने valence electrons होते हैं, उतना ही number होता है group का, जैसे मैं एक और example लेता हूँ magnesium की, तो magnesium का atomic number होता है बटा 12, तो इसकी अगर मैं electronic configuration दिखूँ तो बन जाएगी, 1s2, 2s2, 2p6 and 3s2, तो इसमें valence electron 2 हैं, तो इसका group number 2 हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आप बता सकते हैं, period, block और group for S block elements, अब हम बढ़ते हैं आगे, P block की तरफ, P block की तरफ चलते हैं, ठीक है, P block, देखिए अगला member है मेरे पास, phosphorus, मैं इस member को पहले बताऊंगा, उसके बाद मैं इस पर आता हूँ, ठीक है, तो P block में जो member ने लिया है, element वो है phosphorus, तो phosphorus में आप ही आपने वैसे ही देखना है, कि last electron जो है, वो कौन से सबशल में जा रहा है, वो जा रहा है P में, तो इसका block कौन सा होगा, P block होगा, तो इस तरह से हमने इसका block पता कर लिया, block के बाद period find करने का भी वही तरीका है, यह आपको देखना है कि valence shell कौन से number पर आ रहा है, तो इसमें valence shell है third, third, चीक है, three is the highest number, तो इसका valence shell है three, तो इसका period भी कौन सा होगा, three, तो हमने इसका period भी पता कर लिया, इसका period three है, अब बात करेंगे इसके group की, तो बेटा, group का पता लगाने के लिए, आपको depend करना पड़ेगा, उसके block के उपर, तो अभी बात करेंगे कि for p block, क्या rule है, for p block, group कैसे निकालते हैं, group number is equal to, बिल्कुल वैसा ही ऐसे, s block में निकालाता, लेकि थोड़ा सा फरक है, number of valence electrons, plus 10, 10, इसमें आपको 10 plus कर देना होता है, ठीक है, इसमें आपको सिर्फ 10 plus कर देना है, और आपको उसका group number जो है, वो पता जल जाएगा, तो जैसे यहाँ पर मेरे पास है, कितने valence electron है, 3 वाले में 2 और 3, total 5 electrons है, तो 5 में मैं plus कर दूंगा 10, तो इसका 15th group जो है वो आ जाएगा, ठीक है, तो phosphorus is in 15th group, ओके, so in this way you can find the group of the element, for P block members, P block के बाद जो अगला हमारे पास beta system है, वो है D block के लिए, ठीक है, scandium की बात करते हैं, अगला member है हमारे पास scandium, बाकी दो मैं मिटा देता हूँ, क्योंकि अब बात हो रही है scandium की, ठीक है, scandium की बात हो रही है, scandium के case में आप देख पा रहे हैं कि antim electron जो है वो D में जा रहा है, तो इसका block होगा D block, ठीक है, इतनी तो आपको clarity हो चुकी है, दूसरी बात इसमें valence shell का number कौन सा है, तो बिटा, number हमारे पास बन जाएगा, 4, scandium का period कौन सा आगया, हमारे पास 4 आगया, अब बात करते हैं group की, तो group में आपने क्या करना है, देखो बेटा, इसमें जो valence shell का highest number होता है न, उसे हम बोलते है N, ठीक है, N, तो इसमें N की value कितनी है, 4, तो इसमें आपको क्या करना है कि, N, S, प्लस, N, माइनस 1, D, electrons को प्लस कर देना है, और आपके पास group का number आ जाएगा, इसका group कौन सा है, ठीक है, N, S, और N, माइनस 1, D, अब आप बोलोगे, यह कैसे संभव है, दिखाता हूँ, N, 4 है, तो N, माइनस 1, कितना होगा, 3 होगा, तो 3 के, D में कितने electron है, एक ही है, तो इसका third group जो है, वो मेरे पास बनेगा, तो Scandium का group कौन सा है, third है, ठीक है, so in this way, you can find easily, the position of an element, तो बस यह तीन rules आपको याद रखने है, S block के लिए, जितने valence electrons होंगे, वही group number है, P block के लिए, जितने valence electrons होंगे, उसमें 10 plus कर देना होता है, और D block के लिए, जो S वाले electrons है, highest valence shell के, जो S electrons है, उसमे N-1, D electrons को आपको plus करना है, ठीक है, जैसे यहाँ पर N की value 4 है, तो N-1 की value 3 हो जाएगी, ठीक है, चलिए यह random लिए एक और member पकड़ते हैं, और देखते हैं कि उसका group कौन सा है, period कौन सा है, और block कौन सा है, चलिए, किसी भी member को पकड़ लेते हैं, जैसे suppose कर लिए कि मैंने ले लिया member, iron, मैंने iron ले लिया, ठीक है, FE, इसका atomic number है 26, तो यह बन जाएगा, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, and 3D6, ठीक है, इस इस दे electronic configuration of iron, तो iron की electronic configuration हमने लिखी, तो हमें साफ साफ पर जाल दा है कि, अंतिम electron D में जा रहा है, तो इसका block कौन सा हो गया, D, और इसका period कौन सा हो जाएगा भी, period हो जाएगा इसका 4, क्योंकि highest number कितना है, 4 है, और इसका जो group है, वो कौन सा होगा, तो इसमें, Ns electrons, Ns का मतलब 4S, 4S में कितने electron है, 2, और N-1, D, मतलब 3D, इसमें कितने है, 6, तो इसका 8th group आएगा बेटा, इसका आजाएगा हमारे पास 8th group, ओके, तो ये हो गया हमारा D block के लिए, किस तरह से आप find कर सकते हैं, उसकी position, किसी भी member की position दा predictable, अब एक बात रह गया, F block तो करवाया है नहीं, तो बेटा, ब्लॉक जो है, वो बिल्कुल वैसे ही निकलेगा, कि last electron देखो, कोंसे shell में जा रहा है, ठीक है, कोंसे sub shell में जा रहा है, तो आप वहां से बिल्कुल सेम तरीके से, उसका block और period निकाल सकते हो, ठीक है, block और period आप उसका निकाल सकते हो, और सबसे आसान चीज़ है, उसका group find करना, तो F block के लिए, F block elements के लिए, group हमेशा 3 ही होता है, ये बात याद रखनी है, उसके लिए हमेशा group number 3 ही होगा, उसमें आपको कोई भी माथा खप्ची करने की जरूरत नहीं है, उसमें हमेशा आपका group 3 ही निकलेगा, I hope कि आपको ये सारा कुछ clarity में जो है दिमाग में बैठ रहा होगा, और आप किसी भी member की electronic configuration से उसकी position का अंदाजा लगा सकते हो, कि वो कौन से group में है, कौन से period में है और कौन से block में है, एक member और करते हैं, जाते जाते, germanium 32 number, ठीक है, germanium 32, ठीक है, इसकी electronic configuration लिखते हैं, तो इसकी जब हम electronic configuration लिखेंगे, तो ये बन जाएगी मेरे पास, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p2, ओके, तो ये मेरे पास होगे, 32 electrons complete, तो अभी 2, 2, 4, 4, 6, 10, 10, 2, 12, 12, 12, 6, 18, 18, 20, 20, 10, 30, 22, 32, पूरे electron होगे हैं, तो बेटा सबसे पहले मेरे को साफ साफ clarity में आ रहा है, कि इसके अंदर जो है, block कौन से है, block आ रहा है इसका P, block कौन से आ रहा है, P, block आ रहा है, और इसके अंदर group, period कौन से है, पहले period देखेंगे, period है, इसके अंदर चौथा, क्योंकि इस पूरी electronic configuration में highest number हमें जो नज़र आ रहा है, वो 4 ही आ रहा है, ठीक है, 4, ओके, अब हम बात करेंगे, इसका group number कौन सा है, तो बेटा P, block के लिए क्या formula लगा है, जितने valence electron असमें 10 plus करना है, तो valence electron कितने है, 4S2, 4P2, टोटल कितने, 4, उसमें 10 add कर देंगे, तो मेरे पास कितना बन जाएगा, 14, तो इसका 14th group होगा, ठीक है, तो इस तरीके से आपको find out कर लेना है, उसका position, और यकीन मानिए, बड़े काम की चीज़ है, किसी भी member का position पता करना, ठीक है, तो ये एक बड़ी आसान चीज़ है, बड़ी useful चीज़ है, पेपर में, नीट में, competitive exams में और वैसे भी, आपको इन सब चीज़ों का पता होना चाहिए, I hope कि इस वीडियो को देखकर आपके chemistry को पढ़ने के style में थोड़ा सा जरूर बदलावाएगा, आज की वीडियो यहीं पर खक्म करते हैं, और अगली वीडियो में मिलते हैं, thank you very much,